जी नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Adhyayan Mantra के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम रोहित वैदवान और कल आपने पढ़ी थी देश के सबसे बड़े राज्य से जहाँ की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है, वहाँ Vacancy आई है बिल्कुल लिमिटेड सी, जिसका संख्या नंबर है सत्रह हज़ार। तो हम आस लगा के बैठे थे कि आनी है नब्बे हज़ार, लेकिन अभी आस को बनाए रखिएगा क्योंकि ये Vacancy पुराने वाली Vacancy का अधूरा हिस्सा है जो पूरा नहीं हुआ था। तो इसके मतलब नई Vacancy जिसको कुल हिसाब से देखें तिहत्तर हज़ार हैं, आर टी आई के हिसाब से देखें छिहत्तर हज़ार हैं, चाहे तिहत्तर आए चाहे छिहत्तर आए, बस वो भी आ जाएं पहले तो आज। और ढेर सारा धन्यवाद आपको इस फैमिली को आठ सौ के बनाने के लिए, लेकिन इससे ज़्यादा ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है इससे रिलेटेड ना। अब आपके सामने कुछ सवाल आए हैं और उन सवालों का जवाब मेरे लिए ज़रूरी है देना, क्योंकि इसके कन्फ्यूजन के साथ आप पूछेंगे ये होगा वो होगा या क्या होगा। तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं क्या क्या होगा। तो पहला सवाल तो जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बनेगा ये वाला कि क्या यूपी टेट दो हज़ार बाईस जो तेईस जनवरी को होने वाला है वो बच्चे इसमें शामिल होंगे कि नहीं। दूसरा ये वाला होगा कि कौन-कौन से बच्चे योग्य होंगे इस एग्जाम को देने के लिए। तीसरा ये वाली बात होगी कि आपसे ही पूछा जा सकता है कि भाई इसमें सी टेट वाले वैलिड होंगे कि यूपी टेट वाले वैलिड होंगे। और दूसरा हो सकता है कि भाई मेरा सी टेट पास है लेकिन यूपी टेट नहीं, तो मैं दे सकता हूँ। तो इन चुनिंदा जो आपके बेशक जो बेशकीमती सवाल हैं उनका बेशकीमती जवाब देने की मैं कोशिश कर रहा हूँ, तो समझिएगा। तो देखिएगा, पहला सवाल तो आने से पहले खबर तो आप तक पहुंची गई है जो सत्रह हज़ार, तो मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि सत्रह हज़ार पिछले वाली के बचा हिस्सा है जो सिक्सटी एट फाइव हंड्रेड और सिक्स नाइन ट्रिपल जीरो था, मतलब यहाँ से बचा हुआ है एक लाख सैंतीस हज़ार जो Vacancy हुआ करती थी उसमें से। लेकिन इसको अगर हिसाब लगा के देखोगे तो मेरे बच्चे यहाँ सैंतीस हज़ार बनता नहीं है क्योंकि पाँच सौ इधर देख के बोलोगे, लेकिन कोई बात नहीं, गणित की बात नहीं कर रहे, Vacancy की बात कर रहा हूँ यहाँ पर। तो अब सवाल आता है पहले वाला, क्वेश्चन नंबर वन एक है कि क्या यूपी टेट दो हज़ार बाईस जो तेईस जनवरी दो हज़ार बाईस को होने वाला है उसके बच्चे भी इस Vacancy में एग्जाम में इनरोल कर पाएंगे नहीं, मतलब अगर वो यूपी टेट पास कर जाते हैं तो वो एग्जाम देंगे कि नहीं। तो देखिएगा, जैसे कि आपको पता है कि जो यूपी टेट हुआ था, यूपी टेट की जो डेट थी वो थी हमारी अट्ठाईस नवंबर। अब अट्ठाईस नवंबर क्योंकि दिसंबर के इस नोटिफिकेशन से आने से पहले ही गुजर चुका है, तो कायदे में तो ये एग्जाम क्योंकि री एग्जाम हो रहा है, कैंसिल एग्जाम है, तो गवर्नमेंट को आप लोगों को इसके लिए वैलिड करना चाहिए। और अगर वैलिड नहीं करना चाहिए तो उसके लिए शायद कुछ कैंपेन भी चलेगा, वरना ये जो Vacancy फिर दोबारा से कैंसिल हो जाने के कगार पर पहुंच जाएगी। तो जितने भी लोग हैं प्लीज़ इस बात का मेरे को लगता है कि उन्हें ना ये नहीं करना चाहिए, विरोध की इन्हें शामिल ना किया जाए, क्योंकि अगर ये शामिल वाली बात होगी तो फिर कोर्ट में केस जाएगा, पंगे पड़ जाएंगे। तो अगर इनको मिल जाएगा तो एक बात तो है, टेंशन खत्म रहेगी कि इस पे इससे रिलेटेड कोई केस नहीं होगा। तो यहाँ और मुझे लगता है ऐसा ही केस एक बार पंजाब में आया था और एक बार बंगाल का भी एक केस हुआ था जिसमें एक एग्जाम कैंसिल हो गया था और उसके बाद जब Vacancy आई थी तो वहाँ की गवर्नमेंट ने क्या किया था, तो उस हिसाब से उन बच्चों को वैलिड कर दिया था। जैसा ये केस एक बार हमारे सामने देखने को मिला था केंद्रीय विद्यालय की वैकेंसीज के साथ, जब केंद्रीय विद्यालय की Vacancy बहुत बाद में आई थी, लेकिन उसके बाद से उसका सी टेट का रिजल्ट नहीं आया था, तो गवर्नमेंट ने क्या किया, जितने लोगों ने फॉर्म भरा था उनका रजिस्ट्रेशन नंबर लिया, उन्हें फॉर्म भरने के लिए वैलिड कर दिया गया और जो पास हो गए वो बाद में वैलिड मान लिए गए। तो शायद यहाँ पर भी होगा। तो मुझे लगता है कि ये वाला जो केस है भाई 99% जो होगा ये आपके लिए क्या हो जाएगा, वैलिड होगा। बाकी 1% इसके लिए ये होगा कि भाई कुछ उल्टा पुल्टा होता है तभी चांसेस है, लेकिन जहाँ तक मुझे उम्मीद है बी पॉजिटिविटी के साथ तो गवर्नमेंट जरूर इन बच्चों को भी इस एग्जाम के लिए क्या करेगी, वैलिड करेगी, ठीक है। क्योंकि इसमें गलती बच्चों की नहीं है, इसमें गलती तो गवर्नमेंट की है, उस प्रशासन की है जिन्होंने पेपर को लीक करवाने के में जो लोग थे उनको पकड़ नहीं पाए या उस पर पहले ध्यान नहीं दे पाए। अब दूसरा सवाल इस बात के साथ भी आता है, सवाल नंबर दो, कि कौन कौन एग्जाम देने लायक या योग्य होंगे। तो देखिएगा, हर वो बच्चा जिसने यूपी टेट पास किया हुआ होगा, है ना, या उसने सी टेट पास किया होगा पेपर वन वाला, तो इस एग्जाम के लिए वो क्या होगा, पूरी तरह वैलिड होगा। बाकी इसके जो रिक्रूटमेंट में ग्रेजुएशन के नंबर, टेंथ के, ट्वेल्थ के, वो सारी की सारी योग्यताएँ हाँ मैं एक वीडियो में बता चुका हूँ, वो आप देख लीजिएगा। तो इसके बारे में अगर कभी फिर भी आपको डिटेल चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, मैं आपको दोबारा से समझा दूँ, उसमें कोई टाइम नहीं लगना। तो फिलहाल ये वाली जो जो बच्चे क्या होंगे यूपी टेट सीट, लेकिन यहाँ वैलिड वाले वो नहीं होंगे। मान लीजिएगा किसी का बीएड या किसी का जो डाइट है वो कंप्लीट नहीं हुआ, इसका मतलब इन शॉर्ट मैं आपसे कहना चाहता हूं कि उन लोगों की क्या है, डिग्री कंप्लीट होनी चाहिए। डिग्री और जो डिप्लोमा है या है ना, तो जो डिप्लोमा और डिग्री है वो उनका क्या होना चाहिए, पूरा होना चाहिए। अगर वो पूरा है तो इस एग्जाम को देने लिए वो क्या है, अभ्यर्थी उसके योग्य हैं। तीसरा सवाल जो हमारा आता है ये वाला, क्या यूपी का निवासी होना जरूरी, मतलब यूपी का, उत्तर प्रदेश का डोमिसाइल आपके पास होना जरूरी है। तो देखिएगा नॉर्मली जिस टर्म एंड कंडीशंस के साथ ये लिखते हैं उसमें कहा जाता है कि यूपी का डोमिसाइल होना चाहिए जरूरी, लेकिन उससे पहले वाले में जो था, जब बाद में आई Vacancy जिसके लिए रहो उसमें थोड़े से पंगे आए थे, लेकिन जो पहले वाला था उसमें यूपी के डोमिसाइल की इतनी जरूरत नहीं थी, है ना। तो यहाँ एक सवाल है कि ये तो आने वाला नोटिफिकेशन ही बताएगा साफ साफ शब्दों में कि यूपी टेट के यो सॉरी यूपी की इस Vacancy के लिए सिर्फ यूपी वाले ही Eligible होंगे या पूरा हिंदुस्तान होगा। लेकिन जहां तक नॉर्मल आता है पूरा हिंदुस्तान ही वैलिड होना चाहिए जब एक एग्जाम है। जैसे रीट के एग्जाम में पूरा हिंदुस्तान वैलिड था तो यूपी के इस एग्जाम में भी क्या होना चाहिए, वैलिड। लेकिन फिर भी इससे रिलेटेड कुछ आएगा वो तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन में है, क्योंकि एक बार था एक बार नहीं था। तो मैं अगर कहूँ हाँ तो गलत होगा, मैं कहूँ ना तो गलत होगा, क्योंकि Vacancy के देते टाइम ना बहुत सारे जिलों ने वहां पर यूपी के डोमिसाइल ना होने से बच्चों को हटा दिया था, उन्हें उनका क्या है ज्वाइनिंग नहीं कराई थी। तो ये सवाल अभी तक आपकी गेंद में पड़ा रहेगा, उसके पाले में जो पड़ा है वो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट के केस के साथ रहेगा। तो नॉर्मली क्या है, मैंने आपको बता दिया, एक बार वैलिड हुआ है एक बार वैलिड नहीं हुआ, तो आपको क्योंकि दोनों बार Vacancy एक बार अड़सठ हजार पांच सौ एक बार उनहत्तर हजार है, तो इन दोनों के साथ आपको समझिएगा, तो ये आपको क्लैरिटी मिलेगी जब इसका ओरिजिनल नोटिफिकेशन आ जाएगा। तीसरी और तीसरे सवाल के बाद चौथा सवाल ये कहता है कि क्या जो एक बच्चा पूछेगा मेरा सी टेट पास है पर यूपी टेट नहीं, तो मैं एग्जाम दे सकता हूं कि नहीं। तो याद रखिएगा जिनका सीटेट पास है वो भी इस एग्जाम के लिए वैलिड है, जिनका यूपी टेट पास है वो भी। मान लीजिएगा यूपी टेट पास नहीं लेकिन आपका सीटेट पास है, तो याद रखिएगा आप इसके लिए क्या है, वैलिड है, Eligible है। इसका मतलब आपको कोई भी दिक्कत परेशानी नहीं होगी इस फॉर्म को भरने के लिए। तो ये जो चार सवाल जो जरूरी सवाल थे इनका सवाल तो मैंने अभी भी बताया कि इन चारों सवालों के साथ सीटेट पास है तब भी काम चल जाएगा, डोमिसाइल है इसकी क्लियरिटी नोटिफिकेशन के बाद मिलेगी। इधर की तरफ ये वाली बात कौन कौन बच्चे योग्य होंगे तो याद रखिएगा जिनका यूपी टेट और डिग्री कंप्लीट है वो बिल्कुल डिप्लोमा वाले, और पहला सवाल यूपी टेट वाले जो 2022 वाले बच्चे हैं वो दे पाएंगे कि नहीं, क्योंकि 28 लाख से ज़्यादा का रेशो है। तो ये भी एक बात बड़ी सोचने की। लेकिन यहाँ तक मैं अगर बोलूँ तो मेरे हिसाब से जी हाँ ये वैलिड होंगे। तो बाकी तो देखिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ ही जाएगा दो चार दिनों में, तब तक आप उसके लिए इंतजार करिएगा, पढ़ते रहिएगा, बढ़ते रहिएगा, देश का नाम रोशन करते रहिएगा और फ्यूचर टीचर बनकर संवारिएगा इस हिंदुस्तान की जो आने वाली पीढ़ियों के साथ, कि जो बता पाए कि हाँ हमें ऐसे टीचर मिले थे। तो जय हिंद, जय भारत, नमस्कार। मेरी तरफ से इतना ही, मिलेंगे कुछ नई जानकारी के साथ कुछ नई वीडियो में। तब तक अगर आपको लगता है कि Adhyayan Mantra आपको सही जानकारी देता है, आप तक सही खबर सही टाइम पर और आसान तरीके से समझाता है, तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।